ना किसी मर्तबे की ख्वाहिश ना मकाम चाहता हूँ, जो बदल सके जमाना, वो निजाम चाहता हूँ फ्रेंड्स, आज मैं आप सबसे एक ऐसे इशू के बारे में बात करना चाहता हूँ, जिसकी बुनियाद हमारे देश के तमाम समस्याओं को दूर करने के लिए हुई थी, जिसकी बुनियाद इसलिए रखी गई थी, कि हमारे सिस्टम में जो खामिया है, उस सिस्टम से वो लेकिन बड़े अफसोस के साथ मैं आज ये बात बोल रहा हूँ कि जिसकी बुनियाद समस्याओं को दूर करने के लिए हुई थी आज वो खुदी एक समस्या बनके रह गई है मैं आपसे एक ऐसे इशू के बारे में बात करना चाहता हूँ जो हम सबसे डील करना हमारी जिंदगी हमारे दुनिया में आने से पहले ही शुरू कर देता है एक ऐसा इशू जो ये डिसाइड करता है कि एक प्रेगनेंट विमिन को एक गवर्मेंट हॉस्पिटल में डिलीवरी के लिए बैड मिलेगा या नहीं मिलेगा एक ऐसा इशू जो ये डिसाइड करता है कि जो डिलीवर्ड चाइल्ड होगा उसको अच्छी एडूकेशन मिलेगी या नहीं मिलेगी एक ऐसा इशू जो ये डिसाइड करता है कि जो चाइल्ड है बड़ा होने के बाद उसको अच्छी जॉब मिलेगी या नहीं मिलेगी Yes, my dear friends, मैं politics की बात कर रहा हूँ यह वही politics है, जिसकी वजा से हमारा देश आज दुनिया में सबसे करप नेशन्स में जाना जाता है यह वही politics है, जिसकी वजा से आज हमारा देश हंगर इंडेक्स में हंड्रेत रैंक पे आगया है आउट ओफ 119 कंट्रीज यह वही politics है, जिसको रिटन ओन इंवेस्टमेंट का मॉडल बना के रख दिया है आप 15 क्रोड रुपे एक पार्लिमेंटरी अलेक्शन में खर्च कीजिए और अगले 5 साल तक 50 क्रोड रुपे कमाने की जुगत में लग जाई है यह वही politics है, जो हजारों farmers को suicide करने से नहीं रोक पाया हजारों women का rapes नहीं रोक पाया अब इन तमाम चीजों के बाद, एक सवाल मेरे मन में जरूर आता है कि अगर politics as a system इतनी ही बुरी है तो जब जो हमारे founding fathers थे, जिन्होंने इस देश को अजाद कराया उन्होंने हमें ऐसा system क्यों दिया जब आप इस सवाल की तरफ जाएंगे, तो आप reflect करेंगे कि जो हमारे founding fathers थे, उन्होंने हमसे कहा था कि we the people of India, कि idea पे राजनीत करना यह हमारे constitution के preamble का first word है, we हमसे कहा गया कि we के idea पे politics करना लेकिन आज हमारे देश में divide and rule के idea पे politics हो रही है हमसे कहा गया कि social, political and economic justice के लिए राजनीत करना क्या आप सबको लगता है कि आज हमारे देश की राजनीत उसके लिए काम कर रही है जब आप इन तमाम सवालों को और इन तमाम reflections को अकेले में बैटके सोचेंगे तो आपको एक बात जरूर समझ में आएगी वो यह, it is not about the game, it is about the players who are playing it हमारे देश की राजनीत में समस्या नहीं है हमारे समस्या है उस बात से जो आज हमारे देश में लोग राजनीत कर रहे हैं then the politicians exchanged blows and not the verbal kind the assembly became a battleground as politicians hurled microphones and chairs at each other some ran for cover others fought on शायद इससे आगे मुझे कुछ कहने की ज़रूवत नहीं होगी, कि हमारे गेम में नहीं, क्योंकि founding fathers तो कह गए न, इसी politics के जरीए आप एक बहतर भारत बना सकते हैं, it is about the players, not the game, क्योंकि बहुत जिब्मिदारी के साथ मैं आप सबसे एक बात कहना चाहता हूं, कि अगर आप इस समाज में change लाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि जो हमारे system में problems हैं, हमारा देश जिन समझतियाओं को आज महसूस कर रहा है, अगर आप उनको दूर करना चाहते हैं, तो politics ही एक वो जरिया है, जिससे आप लाखो, करोडो और अर्वो लोगों की जिन्दगी पे सिर्फ अपने एक फैसले से फरक डाल सकते हैं, अगर आप इसकी negative connotations जो इससे attached हैं, उनको हटा दें, कुछ लोग कहते हैं कि पैसो से भी लोगों की जिन्दगी में बदलावा सकता है, लेकिन मैं आपसे पूछना चाहता हूं, जो इस पूरे दुनिया का जो सबसे बड़ा आदमी है, जिसके पास सबसे बड़ा पैसा है, अगर वो इस देश और समाज को बदलना चाहे, तो वो अपने पैसो के जरिये से कितने लोगों की जिन्दगी बदल सकता है, एक लाख, दो लाख, चार लाख, दस लाख, मुझे लगता है यह max है, लेकिन आप अगर politics में हैं, तो आप अपने एक फैसलों से हजारों, सिस्टम को बदल के रख दिया, गरीबों के लिए banks के रास्ते खुल गए, तमाम ऐसी schemes आई जिसने हमें banking से जोड़ के गरीबों के लिए हम policies बनाना चुरू कर दें, थोड़ी पुरानी बात थी, नहीं बात करते हैं, 2005 में, Right to Information Act आया, जो information सरकारी कागज़ों में दभी रह करती थी, जो information सरिफ member of parliaments और assembly में जो विधायक होते थे, उन तक available थी, आज कोई एक आदमी, एक छोटी सी application दे के उन तमाम informations को ले सकता है, हमारे देश के information system को पूरी तरह से बदल दिया, जो फाइलों में दभी रहती थी, आज वो हम सब लोगों के बीच में है, तो अब सवाल ये उड़ता है, कि इसकी essence के साथ भी, meaningful, सबसे meaningful activity होने के बाद भी, आखिर यूद का इसमें interest क्यों नहीं है, परसो मैं अपने एक दोस से बात कर रहा था, मैंने उसे बताया TED talk के बारे में, तो वो कहने लगा politics is nasty, it's cliche यार, कहा चक्कर में पड़े हो, जब इस तरह क statement देश के युवाओं से सुनने को मिलते हैं, तो बड़ा disappointment होता है, इसलिए क्योंकि किसी भी देश में democracy, अगर अपने युवाओं को, अगर यूद को साथ लेकर इस देश के बदलाव में भागिदारी नहीं करेगी, तो वो democracy कभी भी successful नहीं हो सकती, तो अब ये देखना ह कि आखिर युवाओं में politics की तरफ क्यों रुजहान नहीं है, अभी United Kingdom में एक survey हुआ, उस survey में ये पाया गया, कि युवाओं से बहां बात हो रही थी, जो 30 साल से कम उम्र की थी, उनसे पूचा गया, कि कितने percent लोग ऐसे हैं, जिनको ये फर्क पड़ता है, कि आने वाले elections में कौन सी government चुनके आए, कौन सी policies पे बात हो, तो बढ़े अफसोस के साथ क्या रहा हूं, सिर्फ 20 परसेंट लोगों ने कहा, 20 परसेंट यूथ ने कहा, जो 30 साल से कम उम्र के थे, कि यहां हमें फरक पड़ता है, जब इस तरह के statements यूथ से सुने जाते हैं, तो कहीं न कह हमें इस बात का सवाल जरूर पूछना है, कि आखिर यूथ जो है, वो इतना discontent क्यों हुआ है राजनी इस से, आप अभी देखिए, हमारा देश में, और खासतोर से हम पूरे दुनिया में इस बात को बोलते हैं, कि हमारा मुल्क जो है, वो सबसे युवा देश है, हमारी 65 पॉपुलेशन, 35 एज से नीचे है, लेकिन अगर आप हमारे पारलिमेंट की बात करेंगे, तो सिर्फ 11 परसेंट ऐसे पारलिमेंटेरियन है, जिनकी उम्र 40 से नीचे है, आप जानते हैं, कि हमारे देश की जो एक मीडियन एज है, वो 24 है, और आपको सुनके बहुत है, उसको question को challenge कर रहा है, और ये पूरे दुनिया का ये हाल है, सिर्फ 13 परसेंट पूरे दुनिया में lawmakers ऐसे हैं, जो 40 साल की उम्र से कमके हैं, तो इन सारे ideas के साथ, क्या कोई भी मुल्क अपने युवाओं के बगार तरक्की कर सकता है, अब सवाल ये उड़ता है, कि आख आपकी उम्र जादा है, आपको experience जादा है, इसलिए आप बहतर काम कर सकते हैं, क्या आपको लगता है, इस देश की युवा बहतर तरीके से ही नहीं, smarter ways में काम कर सकते हैं, आज जो सुबह से जितने भी TED Talk हुई, उसमें जो innovative ideas थे, उन innovative ideas को किस तरह से हम अपने policy level में लाकर एक innovation को use करकर हम एक better policies बना सकते हैं, लेकिन इस तरह का societal perception को तोड़ने की जरूवत है, एक perception क्या है कि जो students होते हैं na campuses में, उनको सिरिफ पढ़ना चाहिए, उनको सवाल नहीं पूछना चाहिए, लेकिन मैं आप से जानना चाहता हूँ, कि अगर हम सिरिफ doctor बने, हम सिरिफ engineer और हमारे आसपास समाज में तमाम बुराइया हैं, तो क्या हमारी ऐसी degrees का कोई फैदा हो पाएगा, आज हमारे education system को एक robot पढ़ा करने की machine बना के रह दिया है, लेकिन किसी भी देश का education system, nation building के लिए हुआ करता था, उसका बुनियादी काम यह होता था, कि हम critical thinking develop करें, हम तेरे मेले सवाल पूछें, तेरे मेले सवालों से मतलब है, कि जो existing system है, आप उनसे सवाल पूछें, क्यों जब आप सवाल पूछेंगे, तो आप एक बहतर system की तरफ लेके जाएंगे, तीसरी बड़ी problem क्या है, कि उसमें money power का बहुत इसमाल है, money and muscle power का बहुत ज्यादा इस इसलिए youth जो है, राजनीत में नहीं आते हैं, मैं सिर्फ political rhetoric नहीं दूँगा, इन solutions की बात करूँगा, लेकिन उससे पहले, मैं ये बताना चाहता हूँ कि आखिर, युवाओं को राजनीत में क्यों आना चाहिए, और अब तक युवाओं ने राजनीत में आके क्या बदला आते थे, 23 साल की उमर में उन्होंने एक ऐसे भारत का सपना देखा, जो भारत समभेशी भारत था, जिसमें हर इंसान को अपनी आवाज उठानी की आजादी थी, जिसमें आखरी लाइन में खड़े, आखरी इंसान को भी बराबरी का अधिकार दिया गया था, आप उस भग कुनोलियन टाइम्स में देश गुलाम थे, अब मैं बात करता हूँ किस तरह से यूथ ने पॉलिटिकल्स चेंज किये हैं, जितने भी कुनोलियन टाइम्स में देश गुलाम थे, उनकी अगर आप फ्रीडम आंदोलन को पढ़ेंगे, तो आपको ये आएगा कि सबसे ज्या ने उसकी आवाद उठाई और वो फिर लड़ाई पूरे देश में आग की तरह फैल गई, आप मौझूद हालात की बात कीजिए, याद कीजिए, निर्भया अंदोलन में सलको पर कौन था, अनना अंदोलन हुआ, सलको पर कौन था, सिस्टम को जो हमने हिलाया जिस तरह से, हमने सिस्टम में जो पार्लिमेंट में लोग बैठे थे, उनको सवाल पूछ कर, उनको रिफ्लेक्ट करने के लिए मजबूर किया वो लोग कौन थे, मैं अपनी बात करूँ, Tata Institute of Social Sciences में हमारे फंड्स को cut-off किया गया, मैं उस वक्त Students Union का General Secretary था, हम लोगों ने एक आप सोचिये, अगर निर्भयान दोलन में युवाउने देश के युवाउने सडकों पे उतर कर सवाल पूछने के लिए मजबूर ना किया होता, तो क्या strong bill आता, जिसमें प्रवधान होते, रेप केसिस के लिए, आप सोचिये, अगर हमने इस उश्री को politicize नहीं किया होता क्या हमें अपने areas वापस मिलते, तो जो politics है, वो इसी का नाम है कि हम अपने सवालों के जवाब मांगें, हम एक बहतर समाज की तरफ और एक बहतर society की तरफ आगे बढ़ें, लेकिन अक्सर कभी-कभी क्या होता है, अक्सर ये होता है, कि जब हम आपस में बात करते हैं, तो ह हमें कही न कही politics से दूर करते हैं, कैसे? एक differently abled है कोई, उसकी एक political लडाई है, तो कभी-कभी शायद हम उसमें अपने आपको सामिल नहीं करते हैं, क्योंकि वो समस्या में feel नहीं कर रहा हूँ, एक gender equality की लडाई है, क्योंकि मैं man हूँ, patriarchal society है, तो मैं उन issues से अपने आपक कि लडाई लडना है, जो समाज के आखरी पैदान पर है, जो किसी तरह से marginalized हैं, जिन तक किसी तरह education की law नहीं पहुची, और युवा क्यों करते हैं, युवा क्यों एक रुख बदलते हैं, क्योंकि राम्मनो और लोया ने कहा था, कि जिस और जवानी चलती है, उस और जमान हैं, जो जिसकी वजा से youth politics में नहीं आ रहे हैं, पहले मैंने बताया था एक money का सवाल है, पैसे का इस्तिमाल बहुत है, क्या इस तरह की regulations ना बने, कि state funding किया करे election लडने के लिए, चार candidate होंगे, चारो candidates को government लडने का पैसा देगी, और ऐसी monitoring होगी, कि उससे ज्यादा हम पै इसा नहीं लगाएगा, तो जो corruption है, वो कहीं न कहीं हम एक level पर कम कर देंगे, एक research होई, उसमें ये पाया गया, कि जो political violence है, जो muscle power का इस्तिमाल है, उससे कहीं न कहीं, युवा अपने आपको उस दलदल और कीचर में नहीं धकेलना चाहता, तो इस तरह की regulations नहीं बनने चा तो जरूर इन तमाम चीजों को हमारा system बदल सकता है, ऐसे provisions मौजूद है, तीसरी बात क्या है, कि एक political parties को, अगर वो युवाओं को और युवाओं को एक political economy बनाने के जरूरत है, political economy क्या होती है, कि हर एक issue से उसके कितना political vote share जुडावा है, जैसे farmers की आज एक political economy है, कि अग परहासे political economy इस देश के युवाओं की बनानी है, अगर हम सब लोग unite होकर सलको पर होंगे, तो हम agenda set करेंगे, जो लोग पारलिमेंट में बैठे हैं, क्योंकि देखिए, राजनीत का मतलब सिर्फ electoral politics नहीं होती, मैं मानता हूँ, एक एहम हिस्सा है electoral politics, एक बार गांधी जी से एक बार ये पूछा गया, कि आप क्यों राजनीत में नहीं आते, तो उन्होंने कहा, कि वो वाली राजनीत आप कीजिए, मैं इसके बाहर की राजनीत करूँगा, जो आपको आइना दिखाने की काम करेगा, जब आप कोई गलत policy बना रहे होंगे, मैं आंदोलन करूँगा, और मैं सवाल पूछूँगा, ताकि आप सही policies बनाएं, क्योंकि रामलोन लोया ने एक बात और कही थी, कि जब सडके आवारा हो जाती है, जब सडके सूनी हो जाती है, तो संसत आवारा हो जाता है, जब लोग सडकों पर इस बात की लडाई नहीं लडते हैं, तो जो लोग कि भागिदारी बढ़े, उनको स्टाइपंड का एक सिस्टम शुरू करना चाहिए, जो अच्छा यूथ है, जो चाहता है, इनोवेटिव आइडिया आएं, हमारे देश का समाज इस तरह से बदले, हम जो है टेक्नलोजी को किस तरह से अपनी डेमोक्रिसी के साथ जोडें, वो एक स्टाइपंड दे, वो स्टाइपंड दे ऐसे यूथ को ताकि उन्हें नर्चर किया जा सके, और जो डिफरेंट रिजर्वेशन है हमारी सोसाइटी में, उनमें हमें एक कैप बनाएं, कि ये इस कास्ट का अगर किसका भी जितना भी रिप्रेजेंटेशन हो, उसमें आइडियाज होंगे, जब सवालों की राजनीत होगी, तो कहीं न कहीं एक बहतर भारत का सपना जो देखा गया था, उसको पूरा करेंगे, अभी 2019 करीब है, 2019 के एलेक्शन में इस देश का अजेंडा सेट करना है, अजेंडा किस बात पे हो, जो नफरत की राजनीत ना करे, अजेंडा किस बात पे हो, जो धर्म और जाज से उठकर वोट करने की बात करे, अजेंडा किस बात का हो, कि जेंडर एक्वालिटी समाज में आए, अजेंडा किस बात का हो, जो माजिलाई सेक्शन सक कभी एडूकेशन नहीं पहुची, उन तक एडूकेशन पहुचे, अग किसी के साथ अपनी बात खत्म करूँगा, कि ना किसी हम सफर, ना किसी हम सफर, ना किसी हम नशी से निकलेगा, हमारे पाउं का काटा हमी से निकलेगा.